अब खतम हुआ और प्रथान मंतरी नरेंद्र मोदी बहुत चुके है इंडिया टीवी के जेर्मन और एडिटर इंचीफ रजट शर्मा और मैनेजिंग डिरेक्टर रितू धवन ने प्रथान मंतरी का स्वागत किया और अब शुरू होने जा रहा है नरेंद्र मोदी का एतिहासिक इंटरव्यू करोणों दर्शत अब वो देखने माले हैं जो हिंदुस्तान के एतिहास में कभी नहीं हुआ तो शुरू हो रहा है प्रभान मंतरी ननेंद्र मोधी का एतिहासिक इंटर्व्यू सीधे जवाहर लाल नहरू स्टेडियम से इंडिया टीवी आपकी आवार्द नमस्कार इंडिया टीवी पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज आप एक नए इतियास के गवा होने वाले हैं कुछी देर में हम इतियास का एक नया पन्ना लिखने वाले हैं ये सत्रवा चुनाव है, सोला लोकसवा एलेक्शन हुए, पंदरा प्रधान मंत्री हमने देखे लेकिन पहली बार एक प्रधान मंत्री जनता के सामने आएंगे अपने पांस साल के काम का हिसाब देने टीवी के दुनिया में ऐसा पहले कभी नहीं हुआ प्लीज वेलकम भारत के प्रधान मंत्री नरिंद्र दामोदर्दास मोदी प्लीज वेलकम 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 मुदी जी पाँच साल बाद मुबाइल पर फिर से मेसेज आ रहे हैं मेसेज आ रहे हैं कि देश की उमीदों का नाम है मुदी और दुश्मनों की मौत का पैगाम है मुदी एक और मेसेज आया ये आज बिहार से मुझे किसे ने भेजा मोदी ने कर दिया एलान कान खोल कर सुनो इमरान कहता सारा हिंदुस्तान अब नहीं बचेगा पाकिस्तान अब एक और मेसेज आपको सुनाता हूँ घर में घुसकर मारा है कब्र तुम्हारी खोदी है दिल्ली की गद्दी पर बैठा बाप तुम्हारा मोदी है तो हर जगा ये मोदी मोदी कभी आपने सोचा था कि इतना प्यार मिलेगा लोगों का कि गजय जी मैं आपका बहुत आपारी हूँ इंडिया टिवी के दर्शकों को मैं नमस्कार करता हूँ चुनाव के चार चरण हो चुके हैं तीन बाकी है इस बीच आप से बात करने का जावसर मिला है लेकिन आपने शुरुवात जनता के नाम से की है और वैसे भी आप जनता के पत्रकाह है पहले तो मैं इसमें सामान्य मानवी की जो क्रियेटिविटी है उसको एंजोई करता हूँ जहां तक मोधी मोधी का सवाल है 2014 में पहली बार मुझे याद तो नहीं कि इस प्रदेश में मैंने पहली बारे सुना यह पहली बारे शब्द बेरे कान में गुझने लगी और उसको मिडिया ने भी उठा लिया और शायद दुनिया के राजविती की तिहास में दो शब्दों का नारा दो अक्षरों का दो शब्द भी नहीं दो अक्षर नारा बन जाए यह पुलिटिकल पंडितों के लिए ध्यन का विशे है लेकिन जनता ने जो प्यार दिया है जनता जिस प्यार से इन बातों को बताती है उसमें किसी के प्रती गुसा भी है किसी के प्रती नफरत भी है और मोदी के प्रती प्यार से ज़्यादा विश्वास और अपेक्षाए है और इसलिए शुरू में तो जब मोदी मोदी सुनते थो तो enjoy कर लेते थे लेकिन अब जब मोदी मोदी सुनता हूँ तो मैं सोता हूँ मेरी नीन मुझे और कम करनी पड़ेगी मुझे और जागना पड़ेगा मुझे और दौरना पड़ेगा क्योंकि सामान्य मान रिवे के लिए इस शब्द नहीं है सामान नेनागरी के लिए इस नाम नहीं है उसके दिमाग में उसकी समस्याओं का समाधान है अब तब मेरा दाई तो बहुत बढ़ जाता है मैं देश वासियों को उनके इस प्यार के लिए सर जुका करके नमन करता हूँ लेकिन उन्हें में जरूर कहूंगा मैं भी आपके जैसा एक सामान इनसान हूँ मुझ में भी जैसे कि इनसान में कमिया होती है वो कमिया है मुझ में भी हर इनसान में जैसे कुछ गुन होते है मुझ में भी गुन है लेकिन मैंने तहे किया है कि मैं इस पद पर रहते हुए और जहां भी रहूंगा आपके लिए जिऊंगा मोदी जी आप तो जिन्दर परोकर कह रहे हैं लेकिन मैंने देखा कि जो विरोधी है अब राहूल गांदी बैंगलोर में सभा कर रहे थे विद्यारतों की वीच वहाँ भी मोदी मोदी अब इसके लिए दहम क्या जवाब दे इसने मुझे लिखकर भेजा घर घर मोदी हर हर मोदी कान खोल कर सुने विरोधी आपको नहीं लगता कि सारा का सारा केमपेइन सारा का सारा भार आपके कंदों पर है मुझे जराबी नहीं लगता है शायद मैंने इतने जीवन में चुनाव लड़े हैं और उससे ज़्यादा लड़वाए हैं संगठन में रहते हुए ये पहला चुनाव मैं ऐसा देख रहा हूँ जो दल नहीं लड़ रहा है देश लड़ रहा है ये पहला चुनाव है जो भारतिय जनता पार्टी का कायर करता से जनता कई कदम आगे है सायद ये चुनाव ऐसा है कि मुझे चुनाव के लिए कोई मेहनत नहीं करने पड़ रही है मुझे जो मेहनत पड़ रही है और जो मेहनत मैं कर रहा हूँ वो चुनाव के लिए नहीं कर रहा हूँ पांच साल इस देश ने मेरा साथ दिया है मुझे आशिरवाद दिये है तो ये मोका है कि मैं उनका धन्यवाद करने जाता हूँ सर जुका करके नमन करने ले जाता हूँ मुझे जी पांच साल पहले जब प्रधान मंतरी बने तो सबसे बड़ी चिंता लोगों की थी ये तो गुजरात के मुख्य मंतरी रहे कोई अनुभव नहीं है विदेश नीती कैसे चलेगी तो कुछ तस्वीरे मैं दिखाना चाहता हूँ कि कैसे आपने विदेश नीती को बाएं हाथ का खेल बना दिया कुछ तस्वीरे हम लेकि अपने अपने अपनिया एक अरीब परिवार का कोई विदेशो में पड़ा हूँव वैक्ति ने एक चाय वाला इतने बड़े-बड़े दुनिया के रास्तर दे उश्राइज इतना अनॉर्मस। निन्वाइट किया तो इस सारे पंडितों के लिए समझ्या हो गए कि ये क्या हो गया कि ये सपत अभी लिया नहीं है और इसने ऐसा ही तीर छोड़ दिया तो वहीं से फिर यात्रा शुरू हुई मेरा बैक्ग्राउंड क्या है क्या नहीं है उसका मेरे काम मेरे सपने मेरे प् विजा नहीं दिया था कई साल तक और फिर पांच बार अमेरिका विजा नहीं दिया इतना ही नहीं विजा कैंसल करने का थपा लगाया था और अब ट्रम्प कहते हैं कि में परिवारी चुछते हैं इवांका आपकी पैन दुनिया में आज जो आपने जो चीजे दिखाई ये दुनिया के सभी बड़े प्रमुक्ष लोग थे दिमाग से ज़्यादा व्यक्ति के दुरूप से मैं दिल से काम लेता हूं जब टेबल पर बैठते हैं आमने सामने बैठते हैं तो उसमें दिमाग प्रमुक्ष होता है लेकिन टेबल पर से उड़ते हैं तो दिल से जुड़ने की कोशिश करता हूँ है और मेरा मेरी तनी समझ है कि बाकी चीजें एक और है आपकी पर्सनल केमिस्ट्री कैसी है वो मेटर करती है और उस बात को मैंने करने की बड़ी कोशिश की इस से भी ज़्यादा पूरन बहुमत की सरकार हमारे देश में हमारे पूलिटिकल पंडित भी इसकी ताकत नहीं समझते हैं तीस साल तक देश में पूरन बहुमत की सरकार न होने का एक सबसे बड़ा खामियाजा विश्व में हमारी स्विकृती के लिए एक सवाल या निसान बन गया कोई भी देश होता था यार किते दिन रहेगा ये निरने करेगा कौन मानेगा मैं विदेश निती की सफलता के पीछे दुनिया के देशों की भारत के प्रती जो भाव जगा है उसका सबसे पहला क्रेडिट इस देश के एक सो तीस करोड नागरिकों को देता हूँ दो हजार चौदा में तीस साल के बाद उन्होंने पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनाई उस सरकार का परिनाम है कि दुनिया के देशों को भारत के प्रती एक विश्वास पैदा हुआ है पूर्ण बहुमत की सरकार की बहुत ताकत होती है इस चुनाओ में भी मैं देश वास्चियों को यही कहता हूँ कि भारत जैसे विशाल देश और आने वाले दिनों में एशिया की दूसरी की जब चर्चा करते हैं तब भारत का रुत्बा और बढ़े यह हिंदुस्तान की 21 सदी के लिए उप्योगी है इसलिए सरकार पूर्ण बहुमत की ही चुननी चाहिए पूर्ण बहुमत वाली सरकार अपने साथी दलों को साथ रखकर के आगे बढ़े यह भारत की विशेस्ताओ के कारणा आवशक है दूसरी बात आपने अगर पूरी तरह एनालिसिस किया होगा तो मैं कभी यह कोशिस नहीं करता हूं कि जो नेता मुझे मिल रहा है उसके मैंने उसके विशे में मैंने क्या पढ़ा है क्या सुना है उसका बेक्ग्राउंड क्या है वो क्य सोचता है जब मैं one to one मिलता हूं तो मैं उन bagages को दिमाग में भरके नहीं मिलता हूं वो जैसा है वैसा मैं उनसे मिलता हूं और मेरे first experience के आधार पर चीजों को मैं step by step आगे ले जाता हूं उसके करण सामने वाले को भी एक समाधान होता है वरना दुनिया के किसी नेता के व होती है उसे कभी हम सही मुल्याकर नहीं कर पाते हैं और तीसरी बात कोई भी बात करूं मेरे दिल में कभी ये इच्छा नहीं रहती है कि मैं अपना प्रभाव छोड़के आओं ये बिलकुल मेरे मन में इच्छा नहीं रहती है मेरे दिल में एक ही भाव रहता है मैं उसे हि आपका एक सीक्रिट मेरे पास में एक तस्वीर, वो मैं जरा लू को दिखाना चाता हूँ, कहां से कहां आप पहुच गए, जब आप पहले अमेरिका गए थे, तो कैसे आप वाइट हाउस के बाहर खड़े हैं, ये तस्वीर मैं जरा आपको दिखाना चाता हूँ. जिस वाइट हाउस के बाहर आप खड़े हैं, कभी आपने सोचा था कि उस वाइट हाउस में आपके लिए डिनर किया जाएगा, उस वाइट हाउस में आपको परिवार का मेंबर मान लिया जाएगा? मैं ऐसा तो कभी सोचा नहीं था, लेकिन मेरा पताने बचपन से आत्मविश्वास इतना है, और एक कारण है, वैसे ये सब के सामने बोलना अच्छा है, नहीं है, मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन बोल देता हूँ. बचपन से अखबार देखते थे, टीवी का जमाना आया तो टीवी में देखते थे, दुनिया के लीडर आते थे, छोटे से देश का भी लीडर हो, बड़े से देश का लीडर हो, एक तो हाइट बड़ी में वो बड़े होते हैं, हम लोग ज़्यादा शरीर में भी थोड़े कम होते हैं और मैं देखता हैं हमारे नेताओं को ऐसे कर के वो ले जाते हैं कि यह चीज में ज्टे बड़ी अखर्थी दिशेए मेरे देश के प्रधानमंत्री किसी भी दल की क्यों नहीं यह बारवाले ऐसा कर गर आगते हैं मेरे मन में रहता, तो मेरा देश स्वाभिमान से खड़ा हो गए, यह मेरे मन में भाव भरा पड़ा था, यह क्यों था मैं नहीं जानता है, और इसलिए मुझे 2014 में पूछा तो मैंने कहा था, न मैं आँख जुका के बात करूँगा, न मैं आँख उठा के बात करूँगा, मैं आँख मिला के बात करूँगा। उस सताब्दी के निवित, मैं अमेरिका श्विकागो में कारकम के लिए गया था, कोइंसेडन्ट ऐसा था, उसी समय अमेरिकन एम्बेसी के द्वारा, एक यंग लिडर कांफरेंस के लिए मुझे इन्वाइट किया गया, तो वो करीब चार हफते का कारकम था, तो ये अमेरिकन गवर्मेंट के कारकम के तहट, हम लोग महां अलग-अलग जगा पे जाते हैं, उसमसे ये एक तस्वीर है, लेकिन तब मुझे ये पता नहीं था कि मुझे भी कभी वाइट होस में आकर के मिली माथा-पच्छी करनी पड़ेगी, या मैं मालूम नहीं था, आए वास है है चाहे उबामा परिवार हो चाहे ट्रफ परिवार हो चाहे क्लिंटर अड powerful ने भी बुश का भी जिन लोगों से मेरा सबंद आया है अपना पन सब के साथ है वह ट्रम्प के बारे में तो लोग कहते हैं बहुत तेड़े इंसान हैं और लेकिन उनसे आपने ऐसी आत्मीता कर ले वो कहते हैं इवांका मोदी जी के फैन है पहले तो दुनिया के नेताओं के सबंद में हम किसी तीसरे के द्वारा जो जानते हैं वो सही नहीं है जी ऐसा नहीं करना चाहिए मेरा खुद का experience बिलकुल ही जो सुनता हूँ से अलग है बिलकुल अलग है जी और ये बात सही है मैं आपको बताता हूँ मैं जब पहली बार राश्पदी टरंप से मिला तो वाइट आउस में शायद हम लोग नव गंटे थे शायद रेर ऐसा होता होगा पर नहीं गंटे आ जाते हैं मिटिंग करते हैं अजब वो मुझे ले गए अपना फूरा वाइट आउस दिखाने के लिए वाइट आउस पहले भी जाता था अन्य राश्पदी के समय भी गया उन्होंने मुझे अबरहाम लिंकन जिस कमरे में रहते थे वहाँ स्पेशली ले गए और मेरे मन पर एक बात की बड़ी बड़ भाव रहा ना उनके हाथ में कोई कागज था कुछ नहीं था उन्होंने उस कमरे में जो टेबल था कौन सा एग्रिमेंट हुआ था कौन सा साइन हुआ था किसके था सारा हिस्ट्री डेट वाइश वह ऐसे ही बोल रहे थे बिना कागज और वह मुझे प्यार से इवन अपना खूद का कमरा भी वो मुझे देखने के ले ले गए काफी देर हम साथ रहे पूरा परिवार उन्हें उन्हें बुला के रखा था और स्वाभा भी है बात महिवान का भारत आना हुआ उनके दामाद भी अभी थोड़े दिन पहले आये थे तो एक प्रकार से परिवारिक रि हिंदुस्तानी है पहले क्या होता था हमारे ऐसी सरकारे चली उस परिवार को ही प्रोजेक करते रहे दुनिया में परिवार को ही मेरे दादा, मेरे नाना, मेरे पीता, मेरे माँ वगेरे वगेरे मैं सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तान, पांचे जार साल पुराना मेरा देश, मेरा योग, मेरा आयुर्वेड, मेरी संस्कूर्थी, मेरे अर्किटेक्ट्चर, मैं बस उसी की बाते करता हूं, तो मैं वहां हिंदुस्तान को लेकर के जाता हूँ और इस एलेक्शन में जनता के सर पे क्या है? अरे आप देखिए न, दस्टी जस्टे! कॉलेज, एरपूर्ट, आईटी पहग बन रहा है, प्रोग्रेस! और ये फर्क नजरिये का नहीं, एक्स्टीर, पेंट का है, बर्जर अंटी डस्ट पेंट, डस्ट कार्ट पहले उनसे पूछना, इतनी बाते क्या करते हैं यहां ससके? खंटों आपकी बाते चलती हैं. एक एक घटना मैं सुनाता हूँ, यहां पार्लेमेंट चल नहीं थी. एक हमारी रश्या के साथ बाइलेटर कांफरेंस होती है, रिगुलर्ली. एक वर्स यहां होती है, एक वर् तो पार्लामेंट में था मैं, और पार्लामेंट से मुझे मोस्को जाना था, तो सीधा ही पार्लामेंट से निकल गया, हवाई जहाज मैं थोड़ा खा लिया, हवाई जहाज में मेरा मिटिंग रहती है, ब्रीफिंग चल रहा था पुरा, और मोस्को जब पहुंचे था माइ तिक हमारे एंबेसेडर आये उन्होंने का साथ कारका में बदल हुआ है क्या हुआ भई बोले पुतिन साथ इंतजार कर रहे हैं उनके हाँ डिनर के लिए रात को नौ बजगे मैं नौ गंटे ट्राविलिंग करके आया हूं अभी कहा ले जा रहे हैं तो ने वोले साथ उनका बड़ा आगर आज जाना पड़ेगा मैंने कर कम से कि मुझे होटेल पर ले जाईए मैं फ्रेश हो जाओ शावर ले लो पिर चलते हैं मैं कितना समय लगेगा कितना टाइम लेंगे हो बोले साब जादा से जादा 50 मिलिट मैक्सिमम 50 मिलिट और बोले कोई नहीं होगा आप ह प्रोटीन होगे और इंटर्प्रेटर होगा अब खेर मना तो कर नहीं सकते थे आदिये दूरी छांगो लेकर नहां दो करके भागे हम कपड़े बदल करके हम दोनों बैठे बाते शुरू हुई था और आप हैरान हो जाएंगे जो 50 मिलिट का का बताय हुआ था मैं करीब चार बज़े होटिल बापिस आया बहुत सारी कानिया हम सुनते हैं अर्जेंटीना के प्रेजिएंट उनकी जो वाइफ हैं वो आपके लिए चाय बना के आई जी सिंगापूर के जो प्रेजिएंट हैं वो उनकी वाइफ आपको एक रस्ट्रों में खाना खिलाने के लिए अर्जेंटीना के राश्पती हैं वे बहुती नई नई चीजें जानना सिकने के बड़े स्वबाव के हैं और वहां उनके कैपिटल के वो प्रेमेर भी रहे राश्पती बने तो एक प्रकार से दोस्ताना सबन इंडारिक लिए पहले से बन गया था परोग सरूप से एक जर्मनी में मिलने वाले थे उनका कहना था कि मैं मेरे परिबार के साथ आना चाहता हूं अगर आप समय निकालेंगे तो मैं ठीक है तो उनका फैमिली और हम कुछ समय साथ बिताए जर्मनी में तब से दोस्ती हो गई अभी में अर्जेंटीन आ गया था तो अपने घर ले ग आए तो उनके स्रीमती जी स्पेशली कुछ चाय बनाने का पॉट और चाय वगर सब लेकर आई और राश्पती जीर खूदे बढ़ा करके मुझे फिलाया तो आपकी जारकारी सही है तो चाय वाले को चाय वाले को चाय अच्छी लगी है वैसे ही एक बार सिंगापूर मैं एक कारकम के लिए मुझे निमंतरित किया गया था मैं कीनोर स्पीकर था सेंगरा लेकिन वो उनका बड़ा महत्तोपूर कारकम होता है और स्वयम प्रधानमंत्री ओडियंस में थे बड़ा लेक्चर था खर मैं ट्रावेलिंग करके तो मैं एक कारकम करके पहुचा था स्नान करके कपड़े बदल करके लेक्चर करने गया था और काफी मैं देशों का टूर करके आ रहा था पूरा हुआ तो उनकी पतनी का भी बहां के सारवजनिक जीवन में बड़ा स्थान है बहां जो प्रधानमंत्री हैं कि पिताजी को मै मैं बहुत आदर करता रहा हूँ पहले भी मैंन के विशे में काभी करता था तो उनकी सिम्हत दीजी ने कहा क्या कारकम है मैं आप तो इतना दोड़दूप करके आया हूँ अब जाओंगा कल के कारकम का ब्रीफिंग बगर लेना है तो बहुत चलिए कहीं खाना खाना जाते तो बाकी लोग बैठे हुए थे एक दो टेबल बारों को रिक्वेस्ट करके खाली किया और वहां खाया हूँ उनकोंने सारी इंडियन डिस हैं साउर्थ इंडियन वो सब मंगवाई और मुझे खलाई और हम तीनी लोग बैठे थे बाकी लोग अपना खाना खा रहे थे लेकिन इन चीजों का प्रभाव बहुत होता है बहुत होता है सबसे ज़्यादा अश्चर हुआ लोगों को जब शी जिन पिंग को आपने अपने बर्स्टे पर बुलाया गुजरात में बुलाया जूला जूलाया साबर में के घुमाया क्योंकि चीन के राष्टपती की प् हानी है जी मैं जब प्रधानमंत्री बना तो दुनिया के देश के लोग एक कर्सी कॉल करते हैं आपको बधाई देते हैं तो राष्टपती शी का फोन आया मेरा उनसे कोई परिचे नहीं था पहली मुलगा ट्लीलफोन के हुई तो फोन पर स्वाबाविक हम कहते हैं उन्हो आप हिंदुस्तान आईए तो ये कर्सी होती है उन्होंने कहां भई मुझे तुमारे गाउं जाना है फोन पर कहां पहले दिन मैंना का मेरे कह उचान है अपको तो उनको प्रोनाउंसेशन मालूम था बोले बढ़ना कर जाना है बोले मालूम है बढ़ना कर मुझे क्यों जाना है मैंना का मुझे मालूम नहीं है बोले हुएन संग जो चीनी फिलोसफर आट सो हजार साल पहले आया था बोले वो तुमार तो फिले हम लोगों के बड़ा जाता है मुझे ये तो मालूम थे कि हुएन सिंग भारत आये थे मेरे गाउं में रहे थे उस समय जहां मेरा जन्म हुआ वहाँ दस जार बहुत भिख्शुक की एक ट्रेनिंग सेंटर चलता था होस्टल चलता था बदा और वह सब हुएन सिंग के बड़न में है तो बोले इसलिए मुझे गुजरात आ रहा है फिर डेट उन्होंने तै की तब मुझे भी मालूम नहीं था कि डेट तै करने के पीशे मेरा जन्मदीन है फिर वो आए बागी तो जो कारकम था वो हुआ उसका बद हम दोनों दिल्ली आए दिल्ली में मिटिंग हुई शाय 1562 के बाद चीन के किसी नेता का इतना बड़ा स्वागत उस दिन हुआ उसके बाद एक बडलाव शुरू हुआ उसके बाद एक बडलाव शुरू हुआ और भारत और चीन के एंगेजमेंट बढ़ने लगे हैं लेकिन कॉंग्रेस पार्टी के अजक्ष राहूल गांदु कोई बात पसंद नहीं है उनका ट्वीट मैंने देखा था उन्होंने का कि जूला जूलाया गले लगाया क्या पाया और ये भी का बोदी जी तो शी जिन्पिंग चे डरते हैं आप कपिल सर्मा के शो के स्क्रिप लिखते हैं या परानी सबसे पुरानी पार्टी के राश्टी अजक्ष है और वो ट्वीट करते हैं तो क्या करें उस पार्टी को सोचना चाहिए अब वो कई दिन से कह रहे थे कि देखे मसूद अजर पर फैसला नहीं आया मसूद अजर पर फैसला नहीं आया शी जिन्पिंग ने अठका के रोग दिया मोदी जी को इनकी समस्या ये हैं कि वो मोदी का पुरा अध्यान नहीं करते हैं वो अगर अध्यान करते हैं तो साथ 50-60 परसंट तो समझ सकते थे कि अब मोदी इस रस्ते से जा रहा है तो उदर जाएगा लेकिन ये महनत नहीं करते हैं अब ये उनकी उनका प्राब्लम है दूसरा उनको जो बाहर के लोग दाना पानी डालते हैं उसी को उसमें से वो चीज बनाने कोशिश करते हैं प्राब्लम के है ये पुलवामा हुआ और एकदम चालू पड़ गए मोधी क्या कर रहा है मोधी क्या कर रहा है चालीश लोग मारे गए आपने सुबह देखा होगा सुबह शाम मोधी क्या कर रहा है अब किया तो किया क्यों किया क्यों इसलिए यहां तो वो धिरज रखें इंतजार खरें वोधी कुछ कर रहा बैटे उसी प्रकार से हमारे पाइलट जब ये दूसरे दिन जब कटना सुबह हुई अठाइस तारीकों उनका एक एफ सेक्षिन हवाई जहाँ तोड़ दिया उनके पाइलोट मारे गए लेकिन पाकिस्तान ने बड़े उत्सा में कह दिया कि हमने भारत का ही कर दिया यहां इतनी खुशी हो गई इन लोगों को अब मोधी बराबर शेकंजे में आया और वो तो और उसमें पता जला भारत का पाइलोट कैद किया गया है अब उनको उनके जमाने का अनुपव था कि अब दो-चार साल तक जाने वाला नहीं है और इसलिए इसलिए उनको लगा इसलिए उनको लगा कि पाइलोट वाला मामला ऐसा है कि मोधी का बाला कोट और हजार किलो का बम यह सब मिट्टी में मिल जाएगा और कहते हैं कि शाम को केंडल मार्च के कारकम भी ताय हो चुके थे पुरे देश में सुचना ही जा चुकी थी और अब मोधी बचनी सकता है अब साम को चार बच्टे बच्टे मामला बडल गया उनकी बाजी उलत भी अब ये मैं हरान हुझी जो जो देश की सरकारों का एनालिसिस करने की जो पिछले 25-30 साल चे जिन लोगों का आदत है न वो आज भी उसी पैरामेटर उसी तोर तरीके से मेरी सरकार का भी अनालिसिस करते हैं और इसलिए इनके सारे हिसाब के दाब गलत निकलते हैं ये बता दीजे कि ये हमारे विंक कमांडर भिंदंदुन को आपने छुड़वाया कैसे थे वो एक रात थी जिस रात मैं कही रात थे राज को राजी रहने दीजिए एक अमेरिकन ने रिपोर्ट किया कि आपने बारा मिसाइल लगा दिये थे पाकिस्तान के सामने मैं भी बहुत कुछ सुनता हूँ और ये दस साल तक चाइना ने मसुदर्दर के मामले पर भारत को अठकाए रखा ये कैसे आपने उनको मना लिया आज से पहले दुनिया में हम कहां थे जब भी पाकिस्तान का मसला आता था तो कश्मीर पा टक जाता था और जब भी पाकिस्तान की बात आती थी तो रशिया अकेला देश हमारे साथ होता था पूरी दुनिया पाकिस्तान के साथ होती थी ये पिछले 40 साल का रेकॉर्ड है इन दिनों पांच साल में आप देखते होंगे अने घटनाओं में कि अकेला चाइना पाकिस्तान के साथ होता है पूरी दुनिया हमारे साथ होती है ये बहुत बड़ा बडलाव है बहुत बड़ा बडलाव है दूसरा आतंगबात के समन्द में हमारी consistent policy है कोई forum ऐसा नहीं है दुनिया का जिसमें भारत की हाजरी हो और भारत ने मानवता के पक्ष्ब की वकालत न की हो और आतंगबात ये मानवता का दुश्मन है आतंगबात किसी देश का नहीं दुनिया की मानुवता का खत्रा है ये लोगों को कन्वींस कराने में मैं सफल हुआ हूँ भारत सफल हुआ है और इसलिए अंतराश्ची जगत में कश्मीर मुद्दा रहा नहीं है अंतराश्ची जगत में आतंगवान मुद्दा है और उस मुद्दे पर दुनिया को साथ लेने का लगातार प्रयास और भारत की एक कुटनितिक भीजय है एक डिप्लोमेटिक विक्टरी है और जो इसके जानकार लोग है वो जूरू कभी ने कभी कहेंगे कि जितनी ताकत सर्जिकल स्ट्राइक की है जितनी ताकत एर स्ट्राइक की है उतनी ही ताकत ये UN के रिजॉलिशन की है इसका इतना लंबा इंप्रेक्ट होने वाला आपकी डिप्लोमेसी के बारे बहुत सारी बात ने किये हैं किसे चार लाई ने लिखके मुझे भेजी है जिंदगी बहुत कुछ सिखाती है यहां हम एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं और ब्रेक के बाद हम कुछ और बाते करें कुछ और सवाल पूछेंगे भारत के प्रधान मंतरी नरे नर्मोदी से यह पेंटिंग्स चिला चिला के अपनी ब्यूटी लिखा रही है तो पढ़ी अनपढ़ी हर किताब इस दिवार पे हल्ला मचा रही है फ्रेंच बिंडो ने इस दिवार को सजाया है हर छोटा बड़ा चेहरा लुक इट मी लुक इट मी चिलाया है चारो दिवारे कितना भी चिल्लाया है पर सारा अटेंशन ये शांत संदर पांच्वी दिवार ले जाए तावल स्टेल्स सीरीज दिजाइनर फैंस जो दें मैक्सिमम एर दिलिवरी और लोईस नोईस तावल स्वान सीलिंग आट बिना शोर मचा है सारा अटेंशन ले जाए जोटी गलियों से भी चमकता है बड़ा ना देखिये विकी की पूरी कहानी टेक्नो मोबाइल.in पर टेक्नो कैम अन आइफोग नाँ शाइन अनी लाइट टेक्नो चलो याँ से, चलो शाट सर्कृत चलिए, चलिए पर मैंने तो आग ना पकडने वाला वायर लगवाया ऐसी को वायर ही नहीं है पर आरर काबिल का पायरेक्स वायर ना काला जहरी लाद्मुआ छोडता है ना कभी आग फैलने देता है आरर काबिल अकलमंद बनो, सही चुनो ओलो, ग्रीज प्लीज, प्लीज दाले, है कलर करना, अब शांपू जटना आसान स्ट्रीक सेंस्टा, शांथू है कलर वो क्या एहसास है, जो बना देता है, हर लम ही को नया मेरी मावल चाहे, हर लमा नया हो चाहे और इस एलेक्शन में जनता के सर पे क्या है? अरे आप देखिए ना, डस्टी डस्ट है कोलेज, एरपूर्ट, आईटी पहग बन रहा है और ये फर्क नजरिये का नहीं एक्स्टीर पेंट का है, बर्जर अंटी डस्ट पेंट डस्ट गार्ट टेक्नोलजी धूर को दिवारों पे टिकने ही ना दे परजर अंंटी डस्ट पेंट मेरे साथ हैं भारत के प्रधान्मंत्री नरेद मोधी एक यहतियासिक दिन है, पहली बार देश के प्रधानमंत्री जनता के सामने अपने पांच साल के काम का हिसाब बता रहे हैं जब आप प्रधान मंतरी बने थे मुदीजी आपको याद आपने मुझे कहा था कि पाकिस्तान को उसकी भाशा में जवाब देना चाहिए लव लेटर लिखना बन करना चाहिए आप प्रधान मंतरी बने आपने नवाज शरीफ को इन्वाइट कर लिया और फिर उनकी हाँ बर्धे मनाने केक काटने मीच चले गए 2008 में हम लोगों को 26-11 याद है लेकिन अगर 2008 देखेंगे शायद ही कोई महिना ऐसा गया है 2008 में जब कहीं ने कहीं बड़ा बम धमाका ना हुआ और बड़ी संख्या में लोग मारे न गया हो पूरा 2008 का यही सिलसिला चलता रहा 26-11 तो एक आखरी टॉप था ऐसा कह सकते है इतनी सारी घटनाए होने के बावजुद भी कुछ नहीं हुआ और तब जाकर के मैंने कहा था ये और शायद आपकी अदालत में मैंने एक बार कहा था कि लव लेटर लखना बंद करो और आपने देखा होगा वो लव लेटर लखते थे मोदी लड़ा को विमान बेचता है आपको लगता है कि नवाज शरीफ के यहां जाना एक गलती थी क्योंकि बाद में उन्होंने यहां आतंगवादी हमले करवाए जब वो शपत समारों में आये थे तो जो मैंने आपको रश्या की बात पताई थी उसी दिन में अफगानिस्तान दूसरे दिन गया था मेरा अफगानिस्तान में कारकम था और शाम को मुझे हिंदुतान लोटना था कोई कि अटल जी का 25 दिसंबर जन्वदीन था तो मैंने जन्वदीन की बधाई के लिए नवाज शरीफ को फोन किया था काबूल से तो मने एका मिया साब कहाँ हो तो उन्वदीन था मैं लाहुर हूँ मना गए यार कमाल हो तो तुम रावल पुछी रहते ने हो लाहुर रहते हो तो उन्वदीन था कि मेरी भाद्जी की शादी है इसलिए मैं लाभ़र आया हूँ और परिवार के सब लोग यहां पर है तो उन्हें ऐसे पुझा आप पहा हूँ मैं काबूल हूँ और हिंदुस्तान जा रहा हूँ तो भोले आप यहां होकर के जाईए आप अचानक तो कैसे बनाऊँगा नहीं बोले आप जाते हैं यह बोले हम दस मिट के लिए मिल लेंगे आप आईए मैंने हमारे विदेश मंत्री सुस्मा जी को फोन किया काबूल से मैंने उनसे कहा कि मैं तो धर्मसंकर में फसा हूँ मैंने इनको बढ़ाई के लिए फोन किया और उनका बड़ा आग्रह है और मेरा मन करता है कि जाए तो अच्छा रहेगा आपका क्या मत है बोल मेरे पाद नवीजा है नवी सेकुरिटी अरेंजमेंट है नवहां को याता-पता है सीजी जाके लेंड करें मरा कर चलो यार देखा जाएगा तो हम लाहोर लगए एक सदिछा से क्योंकि वो मेरे या सपन समार हो आया तो मुझे लगता है शायद एक जिन्यून व्यक्ति है कुछ कर पाएंगे और मुझे सिर्फ कर्शी कॉल करना है तो हम करीब आये बहां पहुंचे तो उनका अब मेरे हलिकॉप्टर में मेरे घर जाना होगा नॉर्मली एक देश का मुख्या दूसरे देश में किसी दूसरे के जाज में नहीं बैठता है सोचता हैं पचास बार हम उनके हलिकॉप्टर में हम गए उनके परिवार जनों से मिले चाय बगेरे पिया गुड़ी गुड़ी बाते हुई बागे दू कोई सीरियस नहीं काफी लोग थे हम लोग लेकिन पूरे पाकिस्तान में मेसेज गया कि भारत सच मुच मैं पाकिस्तान का बुरा नहीं चाहता है और ये सबसे बड़ी सबहुताती मेरी एक गंटे येस विजिट की कॉमन में पाकिस्तान के कॉमन में के दिल में जो जूट फैलाए गया था उसको मेसेज चला गया कि हिंदुस्तान पाकिस्तान की अवाम का बला चाहता है हम वापिस आए लेकिन एक ही हपते में पठान कॉर्ण हो गया अब ये जो लोग एनालिसिस करते हों को एनालिसिस करना चाहिए अगर मेरी तरफ से ये दो जिस्टिन नहुए होते एक सपथ समारों में बुलाना दूसरा काबूल से आते समय कुछ समय रुक करके लाहोर में मिलना इन दों का इतना पॉजिटिव एन्वार्मेंट था कि विश्व को पठान कोट उरी के बाद की घटनाए या पुलवामा ये समझाने में मुझे महनत ही नहीं पड़ रही है लोग की दुनिया मान गए कि मोधी सच है देखिये उसने कोसिस की थी ये गड़वर पाकिस्दान की है तो ये दो घटनाएं ने हिंदुस्तान को आने वाले कई वर्सों तक लाब होने वाला ये जिनको समझ नहीं है वो जूले पर क्यों बैठे और चाइपी ने क्यों चले गए कुछ लोग तो बीडियानी बीच में ले आये है तो ये ये लोगों को कुछ समझ ही नहीं है जी महरब या तो उनके दिमाग में राजनीती इतनी भर गई है कि राश्टनीती भूल जाते हो राश्टनीती सर्वो पर ही होती है राजनीती तो बात की बात होती है लेकिन देश का दुरभाग यह है कि अब और मेरे नसीब में ऐसा विपक्षमिदा है मैं क्या करूं मुदी जी इमरान खान को शिकायत है उन्होंने बताया कि मैं जब प्रधान मंतरी बना तो आपको फोन किया आपसे उन्होंने का कि मैं प्रधान का बच्चा हूँ सच बोलता हूँ एक मौका तो उन्हें भी मिलना चाहिए इमरान खान से मैं पहले भी मिला हूँ विस्तार से मेरी बात्चीत भी हुई है जब वो प्रधान मंत्री यानि उनकी पार्टी के सबसे बड़े नेता चुन करके आये तो मैंने टेलिफोन भी किया था देश के एक मुख्या के नाते और तब भी मैंने उनसे कहा था देखिए इतने बार हमने लड़ाई या लड़ ली हर बार आपकी पिटाई हुई आतंगबाद करके भी कुछ पाया नहीं ये जितना हमने बरबादी 40 साल में किये है अगर हम 5 साथ मैं मेरे देश में गरीबी के खिलाब लड़ू आप अपने देश में गरीबी के खिलाब लड़िए हम दोनों गरीबी के खिलाब लड़ें हम अपने अवाम का भला करेंगे तो उन्होंने मुझे कहा मोधी जी मैं पठान का बच्चा हूँ मैं सच बोलता हूँ और इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि आईए हम नई शुरुवात करें ये बात हुई थी पाकिस्तान में समस्या ये मैं अनुभव से हैं मेरा आकेले का अनुभव नहीं है दुनिया के देशों का अनुभव है गल्फ कंट्रीज के अरब राष्ट्रों के सभी नेताओं से मैंने बात की है मैंने अमेरिका, चाइना, रश्या उन सब से भी बात की है एक बात जादातर उभर कर क्या आती है कि भी आदात करोगे तो किस से करोगे आर्मी से करोगे आईसाई से करोगे कि elected body से करोगे बोले पता ही नहीं चलता वो देश कौन चलाता है तो यह सबसे बड़ी समस्या है पहले वो अपनी यह समस्या सुलजा दे आपने समस्या सुलजा दी घर में घुश के मारा आखिर कर जब उनको हमने सबूत दिये बार बार दिये और जब गटना करते हैं तो इतनी प्यार से इतनी मिठी बात करते हैं जी आप भी सोचने के यार नेरे पाग्दम सुदर गया है पुलवा मा के बाद मैं उनकी बहुत मिठी-मिठी बाते मानने को तयर नहीं था माना का भाई यह आपकी बहुत बाते सुन चुका आप करते हैं नहीं कुछ हमारी यहां इतने लोगों को मार दिया आपको हमने सबूत दे दिये हमने एविडेंस दे दिये उनकी टेलिफोन दे दिये सब दे दिया लेकिन आप कहते हैं हम जाज कर रहे हैं और दस-दस साल हो गए तो अगर ठीक है अब हमारी सेना को जितने आता है वो करते रहेंगे उनकी बात तो समझ आते लेकिन हमारे यहां ममता दीदी हैं बहन मायवती हैं अकलेश भाई हैं राहुन भाई यहां जितने भाई बहन हैं आपके यहां वो सब कहरेते सबूत दीजिये देश के किसी भी नागरी को सबूत मागने का हक है राजनितिक दलों के नेताओं को भी सबूत मागने का हक है लेकिन सबूत मानना यह उनकी जिम्मेवारी भी है इनका प्रॉब्लेम है कि मांगते रहो लेकिन मानो कुछ नहीं सबसे बड़ा सबूत पाकिस्तान खूद है जी आप मुझे बताइए कि हमने तो कुछ डिकलर नहीं किया था हमारी जो स्ट्रेटेजी थी उसके हिसाब से तो सुबह हम मिटिंग करने वाले थे मिटिंग करके कुछ योजना करने वाले तो उस प्रकार से जारा प्लान किया हुआ था जब तीन साड़े तीन बजे सब सब पूरा हो गया हमारे लोग लोट आए वो अपना यूनिफार्म अगरे उतार करके सब अपना चायवार कर रहे दे तो बड़ा हसी मजाक का काम चल रहा था जी मुझे भी इंफार्म कर दिया गया तो पहले मेरे मन कर गया कि चलो सो जाए फिर मुझे हुआ नहीं यार देखे ज़रा इंटरनेशनल में कुछ हल चल तो नहीं है मैं ज़रा ओनलाइन जाकर के सारा सर्फिंग करने लगा कि दुनिया में किसी पर इस घटना की खबरे आना शुरू हुआ तो नहीं है घटना बहुत बड़ी थी अधर मेरे लोग को मैंने का ठीक आप आप सो जाईए लोग ठके हुए होंगे सुबह बात क कि मैंने इस होया है पांच सब्सक्राइब पाकिस्तान ने ट्वीट किया कि भारत आकर के मार के चला गया तो मैं फिर समझ गया कि मामला वह सिंपथी गेंद करने के लिए कुछ कर रहे हैं रोना शुरू कर दिया है मैंने फिर हमारे लोगों के घर्टा किया और मैंने गा भई तुरंट बैठना पड़ेगा तो रात पर जगे थे लेकिन फिर भी इकटे हुए फिर परिस्ते के परिस्तिते का मुल्यांगन किया आगे गिरान नहीं थी हम बनाते रहें यह सही है कि पाकिस्तान ने बाला कोट के निकाला है कि और जिसकी चर्चा पिछले दो-तिन दिन से ज्यादा हो रही है इस सब्जेक एक्षपर्ट है उन्हों के बही अब उनके लिए मुसिबत थी कि भारत ने आकर के यहां किया है तो यह सित्व हो जाता था कि यहां टेरिश केंप था क्योंकि इतने बड़ी पह इसलिए इनके लिए इसको छुपाने के लिए को इनको राश्ते ढूंड़ने ही पड़ेगे पाकिस्तान के लिए दोनों तरफ से मौत है यह भी कहें कि हाँ कोई आया था बम गिरा था तो भी फस रहे है और वो इतने डर गहे थे जी वो गलतिया पर गलतिया चकल है विमान उनका गिरा उनने के दिया हिन्दूतान का गिरा पाइलोर उनका मरा उनने के दिया हिन्दूतान का मरा यानि वो बिलकुल ही बैलेस कार्ण था कि इतनी बड़ी घटना उनके लिए असंबव थी जी और अभी भी उस सद्वे में से बान नहीं आए ये तो भारत में भारत में अगर चुनाव नहोते नहोते और ये तू-तूमे मैं नहोती और सामान्य दिवसों में घटना हुई होती तो विश्व की जो महत्मप ये चुनाव के तू-तू-मेमे में भारत के वीरों के पराक्रम को हमने नजरंदाज किया है और इसलिए मैं तो इश्वर से प्रात्ना करता हूँ कि चुनाव नतीजों के बाद शांती से इसके एक्सपर्ट हो वो देश को समझाएं कि भारत के लोग कितने पराक्रमी हैं, कितना बढ़िया काम किया है लेकिन जो जिरोधी दल के नेता वो भी काफी पराक्रमी है कॉंग्रेस के नेता बीके हरी प्रजाद उन्होंने का कि जो पुलवामा में हमला हुआ ये नरिद मूदी और इमरान खान की बीच मिली भगत थी ये मैच फिक्सिंग था कहते भी दिवाने, सुनते भी दिवाने, और सुनाने वाले भी दिवाने उनकी प्रॉब्लम ये नहीं है, उनकी प्रॉब्लम ये है कि अब पुलवामा के बाद जिस तरह से आपने एर स्ट्राइक की, जिस तरह से सिना का प्राक्रम हुआ, उसका मूदी को इलेक्शन में बड़ा फाइदा हुआ है कभी भी मूदी और ये इस बात को आप देख लीजिए, जो लोग मेरे निकट समीजे जानते हैं, उनको पता है मैं चुनाव के लिए सरकार नहीं चलाता हूँ नहीं मैं दल के लिए सरकार चलाता हूँ सरकार मैं सिर्फ और सिर्फ देश के लिए चलाता हूँ सरकार में मेरे सारे निर्णें देश के लिए होते हैं हम ये नहीं कहते हैं, हम कभी ये दावा नहीं करते हैं कि हमसे कोई गल्टी नहीं होती है हम भी इंसान है हम मेरी कमिया है लेकिन हमारे इरादे नेक है हम देश हमारे लिए देश सुप्रीम है अब भारत में कुछ भी करो जी कुछ भी करो किसे ने किसी कौन में चुनाव होता ही होता है अब मुझे बताए कि कल यूएन ने इतना बड़ा निर्ड़ा किया मैं हरान हूँ आज कॉंग्रेस के नेता बोल रहे हैं कि चुनाओं के समय अजर मसूर का निर्ड़ा है यूएन ने क्यों किया अब क्या इलेक्शन कमिशन नोटिस बेज़ेगा क्या का यूएन की मेटिंग मोधी तह करता है क्या अच्छा मान लीजे मान लीजे जो कहता है इतनी ताकत मोधी की है फिर तो ये देश में मोधी को ही संपूत देना चाहिए अगर यूएन को यूएन से जो चाहे वो मोधी करवा सकता है यूएन में चाहे वो डेट तैयार करवा सकता है यूएन के अंदर चार फेट के चुनाओं के बाद फिर एक ताहित आरीक करके करता है ताकि तीन फेट में फाइदा हो ये सम मोधी कर सकता है तो तो फिर एक सु इसलिए इनको समझ ही नहीं है कि वो क्या बयान करी उनके दिमाज में चुनाव इतना भरा यूए निर्णे करें चुनाव अब यूए ही ने यूए ही ने उसके देश का एक सबसे बड़ा सम्मान मुझे दिया उसमें भी उनको चुनाव दे दिया अब रशिया ने एक बहुत बड़ा आवर्ड दे दिया उसमें भी उनको चुनाव दे दिया अब दुनिया के देश के लोग ये कोई हमारा चुनाव का टाइम टेबल या कोड़ आप कंड़क पड़कर के थोड़ा देश चलाते हैं जी वो तो अपने हिसाब से देश चलाते ह है ना आप उलबामा हुआ पाकिस्तान को पता था कि आप कुछ न कुछ तो करने वाले हैं मोदी खाली तो बैठेगा नहीं और पाकिस्तान ने पूरी तैयारी की चीज़ को रोकने की तो भी गए और बिना खनोचुए वापस आ गए वो जो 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 गलती जो गलती हमारे द और इसलिए वो भी मेरे स्विसम्न में यहां के लोग जो टीवी पे वगए दिखाते हैं उसके आधार पर सोते हैं इसलिए गलती हो जाती है उनको लगा था कि मोदी ने सर्जिकल स्ट्राइक किया था तो इस बार ऐसा कुछ करेगा तो इसलिए उननों सब महां पर खड़ा कर दिया काम जाम पूरा इवन अफ़गानिस्तान की बॉर्डर से भी लाकर क्यां रख दिया इवन जो है अनको भी लाकर कहां रख दिया स्वारे टैंक लगा दिये राडार लगा दिये सब लगा दिये अब हम बजरंग बली के जाय करकर ऊपर से ची씨 आज मैंने हमारे पूर प्रधानमंत्री डॉक्टर मन्बोन सिंग का एक इंटर्व्यू पड़ा है उन्होंने का कि हमने भी बहुत सारी सर्जिकल स्ट्राइक की थी लेकिन उसका फाइडा नहीं उठा सके अब वो एक ऐसा उनका कॉंग्रेस के पास अभी एक ही पूर्व प्रधानमंत्री है पहले रिमोट से सरकार चलवाई जाती थी एक परिवार के द्वारा और रिमोट से कुछ बुलवाए जाता है लेकिन आपको इस बात की चिंतानी हुई महबूबा मुफ्ती जब मुझे मिली उन्होंने का कि मोजी जू को ये बात ज़रूर कहिए कि आप पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर है कुछ करना नहीं चाहिए कुछ भी हो सकता है मैं हरान हो जाता हूँ कि जो लोग हिंदुस्तान में अपने आपको नेता मानते हैं भारत के समिधान के हिसाब से चुनाव लड़ते हैं बारत के समिधान की व्यवस्ता के तहट सरकारे बनाते हैं लेकिन जब बात करते हैं तब पाकिस्तान की भाशा बोलते हैं इससे बड़ा इस देश का कोई दुर्भाग्य नहीं हो सकता जहां तक नुकलियर का सवाल है बारत एक बहुती जिम्मेबार देश और पूरी दुनिया में हम एक responsible country के रूप में हम जाने जाते हैं और हमारा आच्रन से जाने जाते हैं सब्दों से नहीं हमी हैं जिनोंने nuclear के हमारी doctrine में no first use ये declare किया हुआ है दिनिया के दमाओ में नहीं किया है ये अटल विहारी वाजपाई जी ने doctrine में भारत के हिम्मत की बात है ये कहा है और भारत उसमें trust से मस नहीं है कोई भी सरकार आई तो मैंने एक दिन भी क्या दिया है ये बहुत हो गया ये खिलोना नहीं है ये एक responsible country का भेवार होता है और भारत इस विशे में responsible है प्रामधारी सिंग दिनकर के कविता मुझे किसने भीजी है आपको बताने के लिए आपका जो आपने जो पाकिस्तान के दिल में आतनबाद के लिए जो डर पैदा किया शमाशील हो रिपू समक्ष तुम हुए बिनीत जितना ही दुष्ट कौरवों ने तुमको कायर समझा उतना ही सच पूछो तो शर्मे ही बस्ती दीप्ती बिने की संदी बचन संपुझ यूसी का जिसमें शक्ती भी जाएगे मैं जिनोंने इस रतना की है उनको बढ़ाई देता हूँ सक्ती का अपना एक सामर्थ होता है लेकिन सक्ती का प्रगटी करान संसकार से कंट्रोल होना चाहिए संसकार के अधिजान पर सक्ती होने चाहिए वरना शक्ती रावन के पाद भी थी संसकार हिन शक्ती विनाशक होती है शक्ती संसकार युक्त होनी चाहिए मोदी जी एक ब्रेक ले रहेते हैं फिर एक ब्रेक के लिए हम रुखते हैं और ब्रेक के बाद बात करेंगे देश की राजिनीती की चुनाव जी और मोधी सरकार की उपलब जी प्रिक्राइब प्रिक्राइब एडिया टीवी आपकी आवार्ड़ और इस एलेक्शन में जन्ता के सर पे क्या है? अरे आप देखिये ना दस्ती डस्ते कॉलेज, एरपूर्ट, आईटी पहग बढ़ रहे और ये फर्क नजरिये का नहीं, एक्स्टीर पेंट का है, बर्जर अंटी डस्ट पेंट, डस्ट गार्ट टेक्नोलजी धूल को दिवारों पे तिक नहीं ना दे, बर्जर अंटी डस्ट पेंट थैंक गॉड हमारी शादी हो गई, क्यों? बॉइफ्रेंड को हर छोटी सी छोटी चीज का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे? जैसे धंके कपड़े पहन के आना, लेकिन अब नहीं करना पड़ेगा, अब नो टेंशन अरे, बेभी बॉइफ्रेंड भले ही छोटी सी छोटी चीज का ध्यान ना रखे, यह हस्बन तो रखे, अच्छा लगता है ना, जब कोई आपके हर छोटी बड़ी चीज का ध्यान रखे, लॉइग ग्रैंडे एर कंडिशनर्स दे आपको रैपिड कूलिंग वाइफाई कंड्रोल के जा ठैंक गॉड हुआरी शादी होगे, ओ, ख्याल रखेंगे, खुश रखेंगे छोटी गलियों से भी चमकता है बड़ा नाम, देखिए विकी की पूरी कहानी, टेक्नो-mobile.in पर, टेक्नो-cam on iPhone, now shine in any light, टेक्नो टाले, है कालर करना, हब शांपू जितना आसान, स्ट्रीट सेंस्टा, शांपू है कालर, और इस एलेक्शन में जनता के सर पे क्या है, अरे आप देखिए ना, दस्ती दस्ते, कॉलेज, एरपूर्ट, आईटी पहग बज रहे, प्रोग्रेस, और ये फर्क नजरिये का नही एक्स्टीर पेंट का है, बर्जर अंटी डस्ट पेंट, डस्ट कार्ट टेक्नोलजी धूल को दिवारों पे तिक नहीं ना दे, बर्जर अंटी डस्ट पेंट, ये पेंटिंग्स चिल्ला चिल्ला के अपनी ब्यूटी लिका रही है, तो पढ़ी अनपढ़ी हर किताब इस दिवार को सजाया है, हर छोटा बड़ा चेहरा, लुक इट मी, लुक इट मी चिल्लाया है, चारो दिवारे कितना भी चिल्लाएं, पर सारा अटेंशन ये शांत सुंदर पांचवी दिवार, ले जाया है, थावल स्टेल्स सीरीज डिजाइनर फैन्स, जो दे मैक्सिमम एर और लोइस नुइस, आवल स्टेल्स सीलिंग आर्ट, बिना शोर मचाए, सारा अटेंशन ले जाए, भारत की जनता को सलाम करने का दिन है, भारत के प्रधार मंत्री अपने पांस साल के काम का लेखा जोटा दे रहे हैं, भारत में जो आपके विरोती हैं, वो कैसे सिर्फ पाकिस्तान को डरा के नहीं रखा, आपने सब को डरा के रखा है, आपने रॉबर्ट वाडरा को डरा के रखा है, चिदमरग को डरा के रखा है, आपने सुनिया गांधी को डरा के रखा है, आपको शाहिद याद होगा, सा मैं 2014 में आपके अधालत में ऐसा ही एक सवाल आपने मुझे पूछा था मैंने पूछा था तब मैंने कहा था बिलकुल डरना चाहिए यह प्रदान मुद्री बनने के बाद नहीं कह रहा हूं और तब मैंने कहा था देश में जब पापियों का डर खतम हो जाता है ब्रष्ठाचारियों का डर खतम हो जाता है गलत करने वालों का डर खतम हो जाता है तो वो देश खतम हो जाता है देश के लिए आवश्यक होता है जो आतंगवादी है बिगटनकारी है उनको मेरी सेना का डर होना चाहिए मेरे सुरक्षाबलों का डर होना चाहिए जो ब्रस्ट आचरन करते हैं बेहिमानी करते हैं उनको कानून का डर होना चाहिए जो नीती विरुद काम करते हैं उनको नेक और नियत का डर होना चाहिए और इसलिए ये डर अच्छा है और ये डर अच्छे के लिए है और ये डर अच्छों के लिए है लेकिन ये जो आप कहते हैं कि ये विरूधी दल इकटे हो गए महा मिलावट है तो ये महा मिलावट आपके डर से तो ही आपके डरसे अखले शादर उमायवती साथ आगए आप देखिए ये सारे लोगों का जरा बरा बरा एक बरा आप एक स्रे देकाल देगे ये बहुशवादी लोग है ये सब ऐसे हैं कोई बेल पर है कोई कोड के चकर काट रहा है किसी पर कानून की तलवावर मेरे करण नहीं मेरे पहली बाली सरकारोस है कोई जेल में पड़े है ये सारे लोग है अब उनको ये लगता है कि बचने का रास्ता मिल नहीं रहा है एक ऐसा आदमी इसको खरीदा नहीं जा सकता इस आदमी को दमाया नहीं जा सकता और ये तो सीधी लाइन में चलता है अगर कानून में आपके आप सही होगा तो आपको कोई नुक्षान नहीं कर सकता और आप गलत है तो कोई बचा नहीं सकता ये उसूल पर चलने वाला इंसान है जब तक इसको हटाएंगे नहीं हमारा ये सारी मुसिबतों से मुक्ति नहीं होगी वो देश के लिए उनको कई परवा नहीं है उनकी अपनी मुसिबतों से बचने के लिए अब बहा मिरा बटियों का अब उनको पता है डूब रहे हैं उत्तर प्रदेश में एक योगी जी ने साफ साफ कर दिया उनका तो उनको लगा यार ये तो मोदी आ रहा है वो तो योगी था ये तो मोदी है हाथ पकड़ो यार वरना मर जाएंगे तो ये बच्चने के लिए जैसे तीन का ये हाथ पकड़ने के लिए बचने की कोशिश करते हैं लेकिन उनका करेक्टर क्या है थोड़ा सा भी उनको अभास हो जाए हाँ आप बच गई है तो तुरन टांक पकड़कर के किच दे हाथ छोड़ देते हैं टांक पकड़कर अब कॉंग्रेस सेने तो ये कह रहे हैं कि प्रियंका गांधी की एडवांस एंट्री हो गई आपकी डर की वज़े से मोदी वापस आजाएगा डर अच्छा है लेकिन एक आदमी ऐसा है जो कहते हैं कि मैं मोदी से नहीं डरता वो एक डालोगे ना राहूल नाम तो सुना होगा आपने वो कहते हैं कि मोदी जी मेरे सामने ठहर नहीं सकते मैंने एक बाद सुना था कि धरती कम पाँ जाएगा तो मैं उस दिन पूरा दिन पार्लामेंट में बैठा मैंने का हो सकता है गंटे के बाद आए दो गंटे के बाद आए बड़ा इंतजार किया जी नहीं आए अब उनके भाषण में रोज सुनते हैं रोज भाषण में ये क्याते हैं देखा मोदी डिर गए देखा मोदी जी का चेहरा चोटा हो गया देखा मोदी जी मुस्कुरा नी रहे अगर कोई मेरे लिए इतना समय निकालता है तो अच्छी बात है कोई तो है जो हमारे हम ठके हुए वो कह रहा है हम हमारे जिंता कर रहा है अच्छी है रोज कहते हैं जी कि चौकीदार चोर है रोज कहते है आप बताईए आप हिंदुस्तान के किसी भी कौने में पूछ लेता है मुझे पूछना ही नहीं पड़ेगा और ये उनके जो भाशन है चौनाओं में वो यही है चौकीदार चोर है और अनी लंबानी की जेब में नरेन बूदी ने तीस हजार करोड उपर डाल दी है मैंने कभी सुना एक लाग तीस हजार करोड कभी सुना चालीस हजार करोड कभी सुना असी हजार करोड इतने आंकड़े बोलते गए हैं पता नहीं अब वो कौनसे वाला सही माने कौनसे वाला गलत माने कुछ समझे नहीं आ रहा है जी एक आंकड़ा हमारे पास में है वो मैं आपको वीडियो पर सुनाना चाहता हूँ गुज्रात के किसानों की गुज्रात के गरीब लोगों की गुज्रात के आदिवासियों की जमीन थी इन दिनों मैंने सुनाय कोई एवेंजर फिल्म चल रही है और कहते हैं कि बिन बिन ग्रहों के लोग उसमें सामील होते हैं ओ सकता है कि जो एवेंजर फिल्म बार स्क्रिप्ट रैटर होगा न उसने जब दुनिया के ब्रह्मान के सभी लोग की साइज क्या है वो अपने स्क्रिप्ट के लिए शाय लिखा होगा आखडा वो शायद इनकी टोली में आ गया होगा उनका एक नए बात्तर हजार उपैस साला देगे गरीबों को उनके गुरू को मेडिया बालों ने पूछा तो गुरू ने कहा कि मिडल क्लास सेलफिस हैं मिडल क्लास स्वार्थी हैं हम मिडल क्लास पर टैक्स लगाएंगे मिडल क्लास से पैसे निकालेंगे और उस पैसों से हम यह उजनाई चलाएंगे तो उनके जो गुरू है उन्होंने तो मिडल क्लास को कैसे खतम कर देंगे उसकी पूरी ब्लूप्रिंट बना करके रखिए जैंगे और वो बाताता रुपई जब हम पूछते हैं कहां से लाएंगे तो वो कहते हैं कि जो विजय मालिया, नीरव मोदी, लालित मोदी यह जो पैसा लेके भाग गए हैं, उनसे पैसा लेके वो लोगों को दे देंगे लेकिन परिशान तो वो भी हैं जो भागे, विजय मालिया कह रहे हैं कि मैंने 9000 करूर रुपे लिये थे, मोदी जी ने 13000 की मेरी संपत्ती जब्त कर दी, तो भी नहीं छोड़ रहे हैं मैंने कानून बनाए, कोई बच नहीं नहीं पाएगा, जो लूटा है देश का पाई पाई देना पड़ेगा, और विदेशों में भी जेल में जाकर करना पड़ेगा, उनको यहां आना भी पड़ेगा, कोई बचा नहीं सकता है, और मिलकर जब तक हैं, आक्षन करते चले जा रहे हैं रुपय जमा होते जा रहे हैं बैंकों को मिलते चले जा रहे हैं कोई बचने वाला नहीं है जी इसलिए आपके लिए का है चोर काफें चम्चे काफें चोर काफें चम्चे काफें काफें हर गदार देश का बच्चा-बच्चा बोल रहा है मैं भी चौकिदार आजहादी के 75 साल हमारे सामने है और हिंदुस्तान के हर नागरी के दिल में यही भाव जगाया मैं भी चोकिदार तो इस दुनिया को ये दुनिया को स्विकार करना पड़ेगा कि भारत सर्वों पर ही बन रहा है एक और ब्रेक के लिए हम रुकेंगे और ब्रेक के बाद बात करेंगे जनता के सवालों की लोगों के मन में क्या सवाल है इसके बात करेंगे ब्रेक थैंक गॉड हमारी शादी हो गई क्यों? बॉइफ्रेंड को हर छोटी सी छोटी चीज का ध्यान रखना पड़ता है जैसे? जैसे डेट पे गिफ्ट लाना लेकिन अब नहीं करना पड़ेगा अब नो टेंशन अरे बेगी बॉइफ्रेंड भले ही छोटी सी छोटी चीज का ध्यान ना रखे ये हस्बंड तो रखेगा अच्छा लगता है ना जब कोई आपके हर छोटी बड़ी चीज का ध्यान रखे लॉइट ग्रैंडे एर कंडिशनर्स दे आपको रैपिड कूलिंग वाइफाइ कंट्रोल के साथ फैंक गॉड हमारी शादी हो गए ख्याल रखेंगे, खुश रखेंगे वो क्या एहसास है जो बना देता है हर लमहे को नया चब चुपके से हर तरफ खुल जाए एक नई सी तास्की छेड़ दे कुई एक मीठी सी अंसुनी सी धुना मेरी मावल शाहे हर लमा नया हो जाए और इस एलेक्शन में जंता के सर पे क्या है अरे आप देखी ना दस्टी डस्ट है कॉलेज, एरपूर्ट, आईटी पहग बज रहे है और ये फर्क नजरिये का नहीं एक्स्टीरियर पेंट का है बजर अंटी डस्ट पेंट डस्ट कार्ट टेक्नोलोजी धूल को दिवारों पे टिक नहीं ना दे बजर अंटी डस्ट पेंट एडिया टीवी आपकी आवार्ज वेल्कम बैक, मेरे साथ हैं भारत के प्रधान मंतरी नरेजर मोदी और देश की जंता मौका है देश के चुनाव का और मौका है प्रधान मंतरी से उनके काम के बारें पूछने का जंता के कुछ सवाल मेरे पास में बाबला कोचर का एक सवाल है आजकल जितने भी विरोधी दल के नेता हैं एक सुर में एक ही गीत गाते हैं मोदी हटाओ, मोदी हटाओ, मोदी हटाओ उसके लिए सामदां, दंडबेद, कुछ भी अपना हो जब आप तक ये भात पहुंचती है तो क्या प्रतिक्रिया होती है मैं उनका अभारी हूं कि उन्होंने देश के अंदर एक एजिन्द्ड बना दिया है और मद्दाताओं के सामने बड़ा limited choice है कि एक मोधी को रखना है नहीं रखना है दूसरा है मोधी को हटाना है उनके पास ये भी नहीं है किसको लाना है उनके पास ये भी नहीं है कि मोधी को हटाना क्यों है दूसरी तरफ देश को पता है कि मोधी क्या-क्या हटाना चाहता है और मोदी जो जो हटाना चाहता है उस आंधी में इन सब का बचना बड़ा मुश्किल है जी मुकेश लूत्रा का सवाल मेरे पास में है मेरा काम मुझे बहुत देशों में और बहुत शेहरों में लेके जाता है और सब लोग उसमें जबी में जब बात करता था उनसे सब यही कहा करते थे कि मोधी जी हिंदु वादी है और आजकल तो यह देखा जा रहा है कि विपक्ष के नेता पहले जहां जाते हैं पहले शिव मंदिर से राम मंदिर से शुरू करते हैं और अपने आपको भी हिंदू कहना शुरू कर दिया है तो इतना बदलाव ये कैसे आया इस बदलाव से ब्रमित होने की जरुवत नहीं है ये सीजनल कारोबार है वो नामांकन भरने के बाद अगर तिरेंगा जंडे से वोट कम मिलता है अगर हरा के जंडे से ज़्यादा मिलता है तो रोडसों में हरा जंडा लगा दो और इसलिए इस सीजनल जो कारोबार करते हैं उनकी राजनीती चल जाती है लेकिन न उसे देश चलता है न जनता का विश्वास चलता है दूसरी बात है कि सच्ची दिल से किसी भी वेक्ति में अगर परिवर्तन आ रहा है तो हमें उसको मदद करनी चाहिए शक्क्यों करना चाहिए मैं एड्रेस दे सकता हूँ बहुत अच्छे-च्छे मंदिरों का कोई जाना चाहता है क्याकि मैं उस दुनिया से मैं उस दुनिया से ज़्यादा परिचीत हूँ ममता दीदी में हमने परिवर्तन देखा है वो भी आज काली मा की बात करती है वो भी आज हनुमान जी की बात करती है मरयादा पुछोतम राम के मंदिर की बात करती है। एक सोनी पांडे का सवाल मेरे पास में है। बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है। 2014 के ख़बार निकाल दीजिए। 2013-14 के। हर दिन ख़बर क्या होती थी। बहन बेटियों की असुरक्षा की खबर रहती थी। महंगाई, दाल का दाम इतना, दाल का दाम इतना, दाल का दाम इतना, पूरा चुनाव का मुद्दा बन गया था। फिर दूसरा गोटाले, कोईला में गोटाला, टूजी में गोटाला, सबमरीन में गोटाला, हेलिकॉप्टर में गोटाला। तीन खबरों से भरा पड़ा रहता था। और चुनाव शुरू होने से पहले एक प्रकार से माइंड अक्यूपाई कर लिया था। पिछले पांच साल में हमारी सरकार के एक विशेस्ता रही हैं, करीब-करीब 90 के बाद, 90 के बाद, और एक प्रकार से तो आजादी के बाद, पांचों साल हाईस ग्रोथ रेट रहा हो और लोएस इंफिलेशन रहा हो, तो येसी सरकार ने मोडिल दिया है। ये अपने आप में बहुत बड़ा एचिमेंट है, और ये सिद्धी को अभी हम उत्सव मनाना सीखे नहीं है। और इसके कारण नेगेटिविटी का जो अभाव है, उसके कारण चुनाव डल लगता होगा, लेकिन सिद्धी का उत्सव भी हो सकता है। और इस चुनाव में मैं हमेशा कह रहा हूँ कि बहुत सालों के बार प्रो-िंकम्बंसी वेव है। आम तौर पर जादा वोट होता है सरकार को हटाने के लिए। इस बार देखा जा रहा है कि बढ़ चड़ करके 2014 से जादा वोट हो रहा है इस सरकार को दुबारा बिठाने के लिए। एक सोशल मीडिया से सवाद जो कुछ आए हैं एक सवाल बड़ा इंट्रेस्टिंग है उन्हें का कि कहीं आपने हिसाब दिया ता एक दिन में आप जनता के लिए क्या क्या करते हैं यह अगर आप बताएं जनता बड़ा इंट्रेस्टिंग है मेरे पास अभी एकजएट निकला आएगा देखो मोधी जूड बोला मोधी जूड बोला मोधी जूड बोला मैं रजयती से विशेज आगरा करूँगा कि मैं इसका लिखी टेक डिटेल भेज दूंगा आपको ताकि कोई गलत जानकारी देश को नहीं जानी चाहिए और जरूर आप अपने दर्शकों को इसी इंटर्वू का हिस्सा बना करके दिखाईए मैं आपका बहुत आभारी रहूँगा एक और सोशल बीडिया का सवाल है अच्छा अच्छा तुरंद मिल गया अच्छा मैं अपने पास चीज़ रेडी रखता हूँ वैसे लेकिन मैंने सोचा जाएज यहाँ लेकिन आपको इजाज़ रता है अच्छा हो जाएगा यहाँ हर रोज प्रदानमंत्री उजवला योजना के तहर लगबग सत्तर हजार माताओं को मुप्त गैस कनेक्शन मिल रहा है हर रोज सवभा की योजना के तहर लगबग पचास हजार घरों को बिजली कनेक्शन दिया जा रहा है हर रोज जन्दन योजना के तहर खरीब 2,10,000 करीबों के बैंक अकाउंट खुले हैं हर रोज मुद्रा योजना के तहर लगबग 1,15,000 उद्दमयों को लोन दिये गए हैं हर रोज प्रदानमंत्री आवास योजना के तहर हजार से अधिक गर बन रहे हैं जिसकी चाबी सुप्रत की जा रही है हर रोज स्वच्छ भारत मिसन के तहट साथ हजार से अधिक सौचाले बन रहे हैं साथ हजार सौचाले पर दे हर रोज करीब एक लाग तीस हजार किसानों के वो सौइल हेल्ट कार दिया जा रहा है हर रोज अविश्मान भारत योजना के तहट नव हजार से अधिक मरीजों को मुप्तमे इलाज मिलता है हर रोज डारेक बेनिफिट ट्रांसपर जो सरकार की साहजा देती हैं हर रोज डिविटी के तहट चार सो करोड से जादा रकम गरीबों के खाते में सीधी जामा हो रही है पर दे हर रोज प्रजान मंतरी सुरक्षा भीमा योजना से करीब करीब एक लाग पांच हजार लोगों को लाब मिल रहा है अंगिवित संक्या में बता सकता हूंगी मैं यह सोचल मीडिया में कहा है मेरी तरब सोच का धन्यवाद कईए एक और सवाल सोचल मीडिया के मेरे पास में है उनऊ कहने क्याने कि रहूल गांदी हर रोज कहते हैं कि आपने वधा किया था कि दो करोड़ लोगों को हरसा रोज़गार देंगे वो कहरे मैं हर जगा ढून रहा हूँ आपने कहां वादा किया था ये तो बता दें कम से कब मैं मानता हूँ शायद Greenwich Book of World Record में एक भ्यक्ती कितना जूट बोल सकता है कितनी बार जूट बोल सकता है कितने प्रकार का जूट बोल सकता है कहां कहां जुट बोल सकता है किस किस के सामने जुट बोल सकता है अगर इसके निकाले तो शायद ये नंबर वन ले जाएंगे और आने वाले आने वाले पचास साल कर लेकिन ये जो रोजगारी वाला उनका जुट है वो मुझे सूट करता है इसलिए मुद्रा योजना में बिना बैंक गारंटी हम लोन देते हैं लोन लेने वाला कारोबार करने के लिए लोन लेता है सबाद चार करोड लोग वो हैं जिन्होंने जिंदगी में पहली बार बैंक से लोन लिया सबाद चार करोड इसका मतलब उन्होंने कोई रोजगार शुरू किया इसका मतलब उन्होंने किसी एक को रोजगार दिया किसे ने दो को रोजगार दिया करीब इन पांच साल के कारकाल में छे लाख नए प्रोफेशनल्स आए चार्टर एकाउंटन्स हो वकील हो डॉक्टर ह छे लाग छे लाग प्रोफेशनल्स आना मतलब किसे ने दो लोगों को रोजगार दिया होगा किसे ने तीन को दिया होगा किसे ने पांच को दिया होगा रोजगार दिया हमारे देश के अंदर पहले जितने रोड बनते थे उससे आठ डबल रोड बन रहे हैं तो manpower लगा होगा रोजगार बढ़ा होगा पहले जितनी railway बनती थी उससे double railway बन रही है पहले जितना electrification होता था उससे double electrification हो रहा है इसका मतलब यह हुआ कि इन सारे कामों में रोजगार बढ़ा है पहले सरकार ने अपने कारखाल में 25 लाग गर बनाए गरीबों के लिए हमने डेड़ करोड बनाए तो 6 गुना जादा कि जनकी से रोजगार मिला होगा मैं अन गिनत चीजें आपको बता सकता हूँ लेकिन एक जूट चलाए जा रहा है तो मुझे भी जूट सूट करता है मुझे मोका मिलता है देश को ये अकाउंट देने का मुझे भी दिल्ली वाले पूछते हैं कि पांच साल हो गए आपको दिल्ली आये हुए तो कभी आप आराम करते हैं कभी रेलेक्स करते हैं कभी सिनेमा देखते हैं अभी ऐसा है कि इन दिनों मनोरंजन देने वाले इतने लोग मैदान में आये हैं आप मनोरंजन के लिए और कुछ करने की ज़रूद नहीं है आपकी जो जिन्दगी है 20 गंटे काम करने की तीन चार गंटे सोने की एक जगह जगह दोड़ते रहने की यह तो पांस साथ से हम देख रहे हैं मैंने किसी प्रधान मतर को इतना काम करते नहीं देखा खुश हैं आप खुश भी हूँ किसी भी परिष्टिती में खुश रहना जानता भी हूँ लेकिन मैं कभी मेरे भीतर संतोष को पालता नहीं हूँ मैं मेरे भीतर के असंतोस को किसी भी हाल में जगाए रखता हूँ कभी मुझे ने कहा हाँ संतोस की पहला ही तो मैं जोता है नहीं यार कहीं से असंतोस ले आओ एक नहीं योजना ले आता हूँ नया विचार लेता हूँ और फिर एक असंतोस पदा करता हूँ, फिर संतोस मिले तब तक दोड़ता हूँ, फिर नया असंतोस पदा करता हूँ, और इसलिए मैं मेरे भीतर, क्योंकि संतोस मुझे सोने की प्रेना देता है, असंतोस मुझे सामर्थ बन बेनने की सक्ति देता है, मेरे भीतर, मेरे भीतर असंतोस की ज्वाला में बनाए रखता हूँ, ब्यक्तिकत हिच के लिए नहीं, सर्वजन हिताए, सर्वजन सुखाए, कुछ नो कुछ नया करूँ, कुछ नो कुछ नया देखूँ, ये मेरी, और वो ही मेरी उर्जा है, तो इसकी वज़े से आपके साथ जो मंतरी काम करते हैं अफसर काम करते हैं, उनको भी तो परिशानी है ना, ना सोँगा ना सो नहीं दूँगा, मैं जब गुजरात में था, तो गुजरात में इन्वेश्मेंट लाना ही मेरा मुखे काम था, तो उद्योग जगत के लोगों को हम साथ ले जाता था, तो वहां जो मिटिंगे मेरी तैय होती थी, तो पुछा में साथ तो आते थे वो, बाद में वो दो ग्रूप करते थे, मेरे साथ जो डेलिकेशन रहता था, बोले आधा दिन ये डेलिकेशन रहेगा, आधा दिन ये रहेगा, बोले इतने घंटे हम काम नहीं कर सकते, याने कम्पनियों के मालिक, वो कभी पूरा समय मेरे साथ काम नहीं कर पाते, वो कहते हैं, जब आधा समय ये ग्रूप रहेगा, आधा समय ये रहेगा, हम इतने घंटे काम नहीं कर सकते, मैं कारिये के मिना रह नहीं सकता हूँ, मैं मानता हूँ, देश ने सतर साल बिगाड़े हैं, हमारे कई चीजे होनी चाहि का वो नहीं हुआ मुझे एक तरब तो उस 70 साल की खाई को बरना है और देश को 2022 जब हजादी के 45 साल होंगे एक ऐसे माहुल के और ले जाना है कि देश चल पड़े और दुनिया में जो चीजें पाने में 30-40-40 साल लगते हैं मेरा देश उसे 10-15 साल में प्राप्त कर सके वो करना चाहा है मैं चार लाइने आपके लिए जो मुझे भेज़ें किसी ने वो कहके बात फ़तम करूंगा जिन्दगी जीना आसान नहीं होता बिना संगर्श को इमान नहीं होता जब तक नपढ़े चोट हतोड़े की पत्थर भी कभी भगवान नहीं होता हमने बात की भारत की प्रधान मतिरी नरिन मोडी से उनके पांच साल के कामकाच पर अब ये फैसला आपके हाथ में देश की जनता के हाथ में अगर आप नरिन मोडी की बातों पर विश्वास करते हैं तो हाथ उठा कर ताली बजा कर समरतन करें अरे पर एडिटर नशीफ रदर चर्मा के साथ प्रधानमंतरी नरेंदर मोधी के इस इंटरव्यू ने 90 मिनट में एक पर फिर एक नया इतिहास रचा आपने देखा ये पूरा इंटर्व्यू, प्रधान मंत्री का ये बाकई एतिहासिक इंटर्व्यू, देड़ घंटे से देश भर में च्विटर पर नमबर वोगाई.